ये है भारत की चार सबसे सस्ती इलेक्ट्रिक कार, जानिए इनकी कीमत। चौथे नंबर पर आ जाती है Mahindra XUV four hundred. Mahindra XUV four hundred की कीमत पंद्रह लाख निन्यानवे हज़ार रुपये से लेकर अट्ठारह लाख निन्यानवे हज़ार रुपये के बीच में है। ये एक बार फुल चार्ज करने पर चार सौ छप्पन किलोमीटर तक का सफ़र आसानी से तय कर सकती है। ये दो बैटरी पैक के साथ में आती है, 34.5 किलोवाट और 39.4 किलोवाट। छोटा बैटरी पैक के साथ 315 किलोमीटर तक का सफ़र आसानी से तय किया जा सकता है और बड़े बैटरी पैक के साथ चार सौ छप्पन किलोमीटर तक का सफ़र आसानी से तय किया जा सकता है। और तीसरे नंबर पर आ जाती है टाटा नेक्सॉन। टाटा नेक्सॉन ईवी की कीमत चौदह लाख उनचास हज़ार रुपए से लेकर उन्नीस लाख चौवन हज़ार रुपए के बीच है। ये नेक्सॉन ईवी प्राइम और नेक्सॉन ईवी मैक्स दो वर्जन के अंदर आती है। नेक्सॉन ईवी मैक्स में बड़ा बैटरी पैक लगा हुआ है और नेक्सॉन ईवी मैक्स एक बार फुल चार्ज होने के ऊपर चार सौ तिरपन किलोमीटर तक की रेंज निकाल के देता है। इसमें 14.5 किलोवाट का लिथियम आयन बैटरी पैक लगा हुआ है। और दूसरे नंबर पर आ जाती है टाटा टिगोर ईवी। टाटा टिगोर ईवी की कीमत बारह लाख उनचास हज़ार रुपए से लेकर तेरह लाख पिचहत्तर हज़ार रुपए तक है। ये 315 किलोमीटर तक की रेंज निकाल के देती है। इसमें नेक्सॉन इलेक्ट्रिक की जिप्ट्रॉन ईवी टेक्निक का इस्तेमाल किया गया है। टिगोर में 26 किलोवाट की लिथियम आयन बैटरी पैक लगी हुई है। इसका इलेक्ट्रिक मोटर 75 पीएस की पावर और 170 एनएम का टॉर्क जनरेट करता है। और पहले नंबर पर आ जाती है सिट्रोन EC3। Citroen की कीमत ग्यारह लाख पचास हज़ार रुपए से लेकर बारह लाख छिहत्तर हज़ार रुपए के बीच है। ये 320 किलोमीटर तक की रेंज पैदा करती है। ये एक बार फुल चार्ज करने पर 320 किलोमीटर तक चल सकती है। इसमें 29.2 किलोवाट का बैटरी पैक लगा हुआ है। तो ये है भारत में सबसे ज्यादा सस्ती इलेक्ट्रिक कार जो भारत के अंदर बहुत ज्यादा सेल होती है। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।